Hey guys, hi, this is Abhishek, Master Digital Officer at Vedantu. कैसी चले बच्चे जिंदगी, कैसे हो मेरे शेरो शेरनियो? Welcome to this amazing session and a very very critical one. Now why is it critical? क्योंकि भाई साहब क्लास 10th के बोर्ड एग्जामिनेशंस में जो फिजिक्स का सब्जेक्ट होता है उनमें से कुछ ऐसे सवाल होते हैं जो बोर्ड एग्जामिनेशन में आते ही आते हैं, मैंडेटरी होते हैं। कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं तो जो भाई हर साल आते हैं, उनमें से एक टॉपिक है कॉन्केव मिरर के न्यूमेरिकल्स, मिरर फॉर्मूला के ऊपर, साथ ही साथ मैग्निफिकेशन के ऊपर, है ना। तो आज हम करने वाले हैं इनफैक्ट स्फेरिकल मिरर्स के सारे मिरर फॉर्मूला और मैग्निफिकेशन के रिलेटेड सवाल जो आपको पिछले साल आ चुके हैं सारे के, मतलब पिछले आप 10-15 साल के पेपर उठा के देखोगे उनमें से सबसे कॉमन सवाल आज हम करने वाले हैं इस वीआईपी सीरीज में, जहां पर होगा 15 सवाल बेसिकली। और इसको हमने डिवाइड कर दिया है एक मार्क के सवालों में जिसको हम इजी कैटेगरी बोल रहे हैं, 2 और 3 मार्क के सवालों में जिसको हम मीडियम कैटेगरी बोल रहे हैं, और ऑफ कोर्स 4 और 5 मार्क के सवाल जिसको हम हार्ड कैटेगरी बोल रहे हैं, ऑफ कोर्स because कितना लेंथी हो सकता है वो, है ना, कितना डिफिकल्ट बन सकता है वो। तो आज का इनफैक्ट जो हमारा आखिरी सवाल है ना, जो, अ, फिफ्टींथ क्वेश्चन है, वो तो भाई एक्सट्रीमली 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 इंपॉर्टेंट है। तो definitely watch till the end. In fact हर सवाल बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि, अ, मैं गारंटी दे सकता हूं कि भाई जो भी सवाल आज आप करने वाले हो ना, अ, ये सवाल आपको या तो सीधे-सीधे आपके स्कूल के एग्जाम्स में या तो बोर्ड एग्जामिनेशन में आएंगे, या तो इनसे सिमिलर ही आएंगे, सिर्फ नंबर बदल दिया जाएगा। आपको कोई और वैरायटी मैग्निफिकेशन और मिरर फॉर्मूला से, मिरर से नहीं मिल सकती है, ये मेरी गारंटी है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना। एंड आज एक बहुत इंटरेस्टिंग सरप्राइज भी होने वाली है आप लोगों के लिए, आ, जो मैं आपको बताऊंगा probably after the medium section is done, यानी कि समवेयर अबाउट 12 सवाल हो जाने के बाद आप लोगों के लिए एक स्पेशल सरप्राइज है आज। I really would, I am looking forward to you know, uh, you know tell all of you guys that, तो please make sure that you are there, ठीक है। तो चलो फिर भाई साहब, आ, शुरू करते हैं आज का session. I hope all of you guys can see the screen clearly, है ना। तो आज के सेशन में क्या करने वाले मैं दोबारा रीट्रेट कर देता हूं भाई साहब, है ना, ताकि सबको दोबारा समझ में आ जाए क्लियरली। तो आज हम पहले शेड्यूल इस हफ्ते का देख लेते हैं एक बार। अगर आपसे कोई इस सेशन मिस आउट हो गया तो आप वापस जा सकते हो ना भाई। आ, आज का मोटिवेशनल कोट होगा, फिर इजी सेक्शन होगा, <clears throat> 5 सवाल करेंगे यहाँ पे 1 मार्क के, और ये मीडियम सेक्शन होगा उसके बाद जहां पे हम 7 सवाल करेंगे 2 और 3 मार्क के। फिर होगा डिफिकल्ट सेक्शन जहां पे हम करेंगे 2 सवाल, आ, 4 और 5 मार्क के, ठीक है। उसके बाद जो फिफ्टींथ क्वेश्चन होगा आपके लिए होमवर्क होगा। मैं बोल रहा था कि आपका जो फोर्टीन्थ क्वेश्चन है इस, अ, सेशन का एक्सट्रीमली इंटरेस्टिंग है, ठीक है। इनफैक्ट हर सवाल एक्सट्रीमली इंटरेस्टिंग है, देखते रहिएगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। ये हमारा इस हफ्ते का शेड्यूल 10th के लिए बहुत इंटरेस्टिंग सेशंस हो गया हमारा। अ, refractive index is done, uh, one shot of light is also done, please check it up.
और मेरे ख्याल से हमने एक वी वॉर भी कर दिया है लाइट का और नेशनलिज्म इन यूरोप का एसएसटी, जहाँ पे मैं और सुरभि हम खेले थे, देखना जाकर। और आज हम कर रहे हैं VIP series class 10 physics light magnification mirror formula numericals. ये लेक्चर 2 है, लेक्चर 1 हमने किया हुआ है डायग्राम बेस्ड सवालों पर, वो भी बहुत एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट सेशन था, चेकआउट करिएगा, ठीक है। और आज आ, मेरे ख्याल से कल संडे को एक और बहुत इंटरेस्टिंग सेशन है, do class 10 school exams have any importance? Now that's a very important question जो आप भी पूछ रहे हो कि भाई मैं स्कूल में इतनी मेहनत क्यों कर रहा हूं जब मेरे को देना फाइनली बोर्ड एग्जामिनेशन है, है ना। ये क्रिटिकल सवाल आप सबके आ, शायद यू नो होगा दिमाग में, तो अगर है तो चिंता मत करिए भाई, करना है आपको, ठीक है। क्यों करना है, कैसे करना है, वो मैं बताने वाला हूं इस सेशन में। I talk to you guys about that tomorrow, ठीक है बेटा। चलो आज का मोटिवेशनल कोट ये रहा, the harder you work the better you get. For example take this topic which you can learn today. Mirror formula के क्वेश्चंस कभी-कभी बहुत बच्चों को बहुत डिफिकल्ट लगते हैं, लेकिन जितनी मेहनत आप करते रहोगे डिफिकल्ट चीज आसान होती जाएगी। समझ रहे हो? किसी को नहीं लगता था कि भाई माउंट एवरेस्ट चढ़ना आसान होगा, माउंट एवरेस्ट चढ़ना पॉसिबल भी होगा, लेकिन आ, लेकिन अब हर साल हजारों लाखों लोग चढ़ते हैं। पॉसिबल है, अगर आप सोचो तो पॉसिबल है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ये जैसे मैंने कहा था पिछले सेशन में हमारा होमवर्क था, आ, चार टॉपिक था, उसमें मैंने ये होमवर्क दिया था, एक कॉम्पिटेंसी बेस्ड सवाल था ये, जिसमें सबसे पहले हमारे हर्ष जी ने टॉप कर दिया है सही जवाब देते हुए। सेकंड पोजीशन में हमारी गुनगुन जी हैं, थर्ड में हमारे ज्योतिष जी हैं, फोर्थ में अब्बास अली जी हैं, फिफ्थ में हमारे योगेश बालन जी हैं। तालियां हो जाए इनके लिए भाई। ये है हमारे पिछले सेशन के होमवर्क रॉकर्स। आज के सेशन के एंड में भी एक होमवर्क होगा और जिसका जवाब जो कमेंट्स में देगा उनमें से रैंडम 10 बच्चों को उठाया जाएगा to you know showcase like this. तो बेटर ये होगा कि आपने प्रोफाइल पिक्चर में डाल दो भाई, यूट्यूब पर अपना चेहरा डाल दो ताकि आपका चेहरा भी दिख जाए ना भाई, है ना। And of course we have the blue sky on the sixth position, Harish on the seventh, Vaishnavi on the eighth, Reena on the ninth and Arunima on the 10th position. तालियां इन लोगों के लिए भी, बिल्कुल सही जवाब। अब सबको, सबके लिए बल्ले बल्ले बेटा। Thank you so much Harish, means a lot, ठीक है। चलो अब बल्ले बल्ले के साथ साथ शुरू करते हैं। उम्मीद है कि आपने अब तक वीडियो को लाइक कर दिया है। Thank you so much for sharing this video and subscribing to the channel, it really means a lot to me. As I always say, ये सारी चीजें आप लोगों के लिए एब्सोल्युटली फ्री है, लेकिन हमारे लिए एक्सट्रीमली, मेरे लिए एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर जरूर करेगा चैनल को, बस वो नीचे रेड बटन इतना क्लिक कर देने का, इतना ही, ठीक है। चलो भाई चलते हैं इजी सेक्शन में, शुरू करते हैं हमारा पहला सवाल। बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत ईजी भी है वैसे। If the student wishes to point the mirror to another object so as to obtain a virtual enlarged image, where should be the position of the object with respect to the mirror?
अगर मेरे को एक वर्चुअल और एनलार्ज इमेज बनाना है, ठीक है, तो भाई साहब मेरा ऑब्जेक्ट कहाँ पे होना चाहिए? तो सबसे पहले वीआईपी सीरीज में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं कहना चाहूंगा आप लोगों को कि यार आप लोग पहले ना सवाल पढ़ो, वीडियो पॉज करो, खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो, उसके बाद फिर मेरा सोल्यूशन देखना, ठीक है, क्योंकि मैं बहुत शॉर्टकट, बहुत टिप्स एंड बहुत ट्रिक्स बताऊंगा। पहले आप अपने तरीके से करो, फिर आप मेरा तरीका देखो, ठीक है। तो आप वीडियो को पॉज करो और खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो। और मेरा सवाल आपसे ये भी है कि ऐसे सोचो कि वो कौन सा मिरर होता है जो आपको एक वर्चुअल और एनलार्ज इमेज देता है, भाई कौन सा होता है वो? पहली बात तो वो होता है कॉन्केव मिरर। इसमें आपको क्लैरिटी होनी चाहिए कि कॉन्केव मिरर एक ऐसा मिरर है जो मुझे एक वर्चुअल और एनलार्ज इमेज देता है। कॉन्वेक्स मिरर का वर्चुअल इमेज छोटा होता है, डिमिनिश्ड होता है। प्लेन मिरर का वर्चुअल इमेज सेम साइज का होता है। इसको पूरे तरीके से याद रखिएगा, ठीक है। तो ये हो गया कॉन्केव मिरर, भाई कॉन्केव मिरर की बात हो गई, सही है। अब तो कॉन्केव मिरर में अगर मुझे वर्चुअल इमेज बनाना है तो मेरा ऑब्जेक्ट कहां पे होना चाहिए? मेरा object between pole and focus होना चाहिए। अगर आपको याद है वो रे डायग्राम, सिक्स्थ रे डायग्राम कहते हैं, ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच में होता है और इमेज यहां बनती है मिरर के पीछे, ठीक है। जब मैंने रे डायग्राम्स पढ़ाया था मैंने बोला था कि सिक्स्थ रे डायग्राम और तीसरा रे डायग्राम कॉन्केव मिरर का एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट डायग्राम बेस्ड सवाल का जो हमारा पहला वीआईपी सीरीज था उसमें भी यही बात प्रूव हुई थी, तो हाँ बहुत इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं टू क्वेश्चन नंबर टू, 2010 का सवाल आप देख सकते हो। An object is kept at a distance of 4 meter in front of a spherical mirror which forms its erect image at a distance of 1 meter from the mirror. तो 1 मीटर और 4 मीटर, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस आपको 4 मीटर दी गई है और इमेज डिस्टेंस 1 मीटर दी गई है और बोला गया है कि ये वर्चुअल और इरेक्ट इमेज है। ये इरेक्ट इमेज है, इरेक्ट है तो भाई वर्चुअल है, वर्चुअल है तो मिरर के पीछे है। What is the magnification, is the mirror concave और कॉन्वेक्स? ये सेकंड पार्ट हम बाद में करते हैं, पहले पहला पार्ट करते हैं, मैग्निफिकेशन निकालते हैं। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या होता है? माइनस वी अपॉन यू, है ना। यहां पर आपको इमेज डिस्टेंस दिया गया है, बोला कि भाई आपका इमेज वन मीटर है, इमेज डिस्टेंस वन मीटर है। अब ये वन मीटर कहां पर है, है ना भाई, मिरर के सामने, मिरर के पीछे है। इसकी क्लैरिटी आपको समझ में आनी चाहिए, पता होनी चाहिए। हमेशा याद रखिएगा कि भाई ऑब्जेक्ट तो हमेशा मिरर के सामने रखा जाएगा, अब चाहे वो कॉन्केव मिरर या कॉन्वेक्स मिरर हो, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे कॉन्केव बना दिया, अब एग्जांपल ले लो, वन मीटर पीछे है मिरर के, है ना। अब मुझे पता नहीं कि भाई बड़ा इमेज है कि छोटा इमेज है, मुझे पता नहीं, मैं रैंडमली यहाँ पे बना रहा हूँ, ठीक है। वन मीटर है मिरर के पीछे, तो क्योंकि इमेज मिरर के पीछे है, साइन कन्वेंशन के हिसाब से इमेज डिस्टेंस पॉजिटिव होगा, तो वन। यू कितना है भाई? फोर है, और मिरर के सामने तो साइन कन्वेंशन के हिसाब से माइनस फोर होगा वो, ठीक है। माइनस माइनस कट गया, आपका जवाब आ गया वन बाई फोर, तो ये वैल्यू आ गई पॉजिटिव, ठीक है। तो यहां पर क्या है, पहला मैग्निफिकेशन की वैल्यू पॉजिटिव आनी चाहिए क्योंकि यहां वर्चुअल इमेज बन रहा है तो पॉजिटिव ही आएगी, नेगेटिव आती है तो गलत है, ठीक है। दूसरा वन बाई फोर मतलब होता है जीरो पॉइंट टू फाइव, समझ रहे हो।
तो मैग्निफिकेशन आपकी वन से छोटी आई है, समझ रहे हो? अगर आपका मैग्निफिकेशन वन से छोटा है that means this is a what kind of image, it is a diminished image. और जैसा मैंने आपको पहले सवाल में कह दिया था, अगर वर्चुअल इमेज डिमिनिश्ड है तो फिर वो कॉन्वेक्स मिरर है, कॉन्केव नहीं। कॉन्केव मिरर का वर्चुअल इमेज हमेशा बड़ा होगा, याद रखिएगा, है ना। सॉर्टेड है, सबने बोल दिया था ऑप्शन है, कांग्रेचुलेशंस। आगे बढ़ते हैं to the third question. Sample paper का सवाल है ये, ध्यान से देखिए। An object is placed 60 centimetre in front of a concave mirror. तो आपको यहाँ पे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे गया है 60 सेंटीमीटर, तो माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर लिख देते हैं, ठीक है। The real image of the mirror, देखो आप बोल दिया कि रियल इमेज है, रियल इमेज है तो इमेज मिरर के सामने बन रही है, ठीक है। और कॉनकेव मिरर भी आपको दे दिया हिंट के भाई, कॉनकेव मिरर तो रियल इमेज बनाएगा ही बनाएगा, और आपके मिरर के सामने बन रही है image, located 30 centimetre front of mirror. तो वी की वैल्यू भी आपको दे रही है और मिरर के सामने बन रही है, तो माइनस थर्टी सेंटीमीटर साइन कन्वेंशन के हिसाब से, ठीक है। Now what is the object's magnification, ये तो एक्सट्रीमली इजी हो गया। रियल इमेज है तो मैग्निफिकेशन नेगेटिव आएगी, वो आप देख लो बस। तो मैग्निफिकेशन फॉर्मूला हो गया minus V upon U, minus V की वैल्यू कितनी है भाई माइनस थर्टी है ना, यू की वैल्यू कितनी है भाई माइनस सिक्सटी, तो आपकी वैल्यू कितनी हो जाती है यहाँ पे, माइनस माइनस कट गया, फिर भी एक माइनस बचा हुआ है, माइनस वन बाई टू आपकी मैग्निफिकेशन हो जाती है, which is basically minus zero point five, ठीक है। तो ये रियल इमेज है, ये इन्वर्टेड इमेज है और ये डिमिनिश्ड इमेज है क्योंकि आपकी वैल्यू वन से कम आई है, तो it's a RID image, real inverted diminished RID, ठीक है। तो ये था question number three, very interesting from a sample paper. Going on forward for the fourth question on your screen. ये 2023 लेटेस्ट सवाल है, वो गरम गरम सवाल निकलता है ना, है ना, गरम गरम सवाल है ये, पिछले साल ही आया था, ठीक है। तो देखते हैं कितने बच्चे सॉल्व कर पाते हैं इसको। अगर आप पिछले साल इसका एग्जाम दे रहे होते तो, अगर आपके सीनियर्स के बदले आप एग्जाम दे रहे होते तो देखते हैं कितने बच्चे सॉल्व कर पाते हैं। बाय the way, जो बच्चे इसको लाइव नहीं, प्रीमियर नहीं, मतलब एज ए वीडियो बाद में देख रहे हैं, भाई सारे जवाब मेरे को कमेंट्स में चाहिए, हम्म, ऐसे बच के कहाँ जाओगे। चलो, A student wants to obtain an erect image of an object using a concave mirror. देखो बच्चे को इरेक्ट इमेज बनाना है कॉनकेव मिरर के थ्रू, तो मतलब बच्चे को वर्चुअल इमेज बनाना है। अभी से सारी कहानी सोच लो, कॉनकेव मिरर में वर्चुअल इमेज बनाना है तो भाई मेरा object between pole and focus होना चाहिए, कहानी सोच लो ऐसे, ठीक है। अब बोल रहा है कि भाई फोकल लेंथ इस कॉनकेव मिरर का 10 सेंटीमीटर है, फोकल लेंथ कॉनकेव मिरर का माइनस टेन सेंटीमीटर, माइनस क्यों लिखा, साइन कन्वेंशन कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ होता है negative. What will be the distance of the object from the mirror, ये तो क्लियर हो गया भाई, कितना इजी सवाल है। जब हमको पता है कि भाई पोल और फोकस के बीच में मेरा दस, मेरा ऑब्जेक्ट होना चाहिए, तो आपका फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर है, तो 10 सेंटीमीटर से कम पे आपका ऑब्जेक्ट होना चाहिए, है ना। बेसिकली आपका कॉनकेव मिरर है, यहाँ पे आपका फोकस है जो है टोटल 10 सेंटीमीटर का। आप रख रहे हो ऑब्जेक्ट, आपको रखना है ऑब्जेक्ट 10 सेंटीमीटर के अंदर, तभी आपका वर्चुअल इमेज बनेगा मिरर के पीछे एनलार्ज्ड, करेक्ट। तो क्या लिखोगे, less than 10 centimetre, option A, सही, सबको मिल गया होगा, बहुत बढ़िया।
2023 का एक और सवाल इसी टॉपिक से, आप देख रहे हो, आप देख पा रहे हो ना कि भाई इसी टॉपिक से कितने सवाल आते हैं, पिछले साल भी कितने आए थे। मैं बोलता रह जाता हूं कि भाई आएगा आएगा। अब ऐसे समझ लो कि भाई एक्सपीरियंस अब इतना हो गया है हमें कि हमने जो कह दिया वो आ गया, ठीक है। हम पेपर लीक करते हैं इस चैनल पे, आप समझ लो इसको ऐसे, ठीक है। तो सब्सक्राइब अभी के अभी। To obtain a magnification of plus two with a concave mirror, तो अगर आपको मैग्निफिकेशन प्लस टू चाहिए, अच्छा अच्छा अच्छा, इरेक्ट और एनलार्ज चाहिए through a concave mirror of radius of curvature 60 centimetre, sign convention तो माइनस लिखना है, फोकल लेंथ इसका आधा होगा, रेडियस ऑफ कर्वेचर का फोकल लेंथ आधा होता है ना, है ना, आर बाई टू होता है, तो माइनस थर्टी सेंटीमीटर। ओके, आगे the object distance must be, अरे वही बात हो गई कि अगर आपको वर्चुअल इमेज बनाना है, ठीक है, आ, तो ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना पड़ेगा, आपको ऑब्जेक्ट को फोकल लेंथ से कम डिस्टेंस पे रखना है। तो माइनस थर्टी से कम डिस्टेंस कौन सा है यहाँ पे, माइनस नाइनटी नहीं है, फोर्टी फाइव भी नहीं है, ये भी नहीं है, माइनस फिफ्टीन, मतलब basically fifteen centimetre is less than thirty. अब आप बोलोगे सर ये तो नेगेटिव नंबर है ना, नेगेटिव नंबर तो जितना आप दूर जाते हो, नेगेटिव जाते हो, उतना वो कम नंबर होता है। नहीं बेटा, ये इंटीजर के तरीके से मत समझना इसे। माइनस सिर्फ ये इंडिकेट करता है कि वो मिरर के सामने बन रहा है इमेज या ऑब्जेक्ट मिरर के सामने रखी जाइए, बस इतना ही समझ में आना प्लीज। इसको इंटीग्रल लाइन जैसे मत लेना। तीस से कम की वैल्यू है पंद्रह, बस, ठीक है। चलो, एंड आई थिंक तालियों का वक्त होना चाहिए यार अभी। कितने वक्त में आई, अरे क्या बात है यार गाइस, पांच से सात मिनट के अंदर तो आप लोगों ने एकदम फोड़ ही दिया यार, मतलब मजा आ गया देखकर। पांच से सात मिनट के अंदर आपने पांच एक एक मार्क के सवाल कर डाले, और जितने न्यूमेरिकल्स थे वो शायद वो एक या दो मार्क्स से भी आ सकते थे। दिस इज एक्सट्रीमली क्रेजी, क्या कहूं मैं, I am extremely proud of you guys, very very proud. और आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हो, एंड आई एम होपिंग कि मीडियम सवालों में भी आप इतना ही अच्छा करोगे। करोगे ना? नहीं करोगे? करोगे कि नहीं? <laughs> करोगे ना? ठीक है। तो I am waiting, I am waiting to make sure that कि आप लोग करोगे। तो अभी हम दो से तीन मार्क के सवालों करने जा रहे हैं। ऑल द बेस्ट, फोड़ते हैं। Make sure to hit the like button if in case you haven't yet, क्योंकि भाई वो तो बहुत जरूरी है। Hit the like button, mention in the comments कि सारे जवाब मिले कि नहीं। Share this video right now and subscribe to the channel if in case you haven't, and press that bell icon if in case you haven't yet, ठीक है, ताकि आपको हर एक सवाल का नोटिफिकेशन मिले। अगर आप ये वंडर कर रहे हो सर चलो एक मार्क का सवाल ठीक है, लेकिन दो तीन मार्क, चार मार्क, पांच मार्क के सोल्यूशंस कहाँ मिलेंगे, तो भाई जो भी मैं सेशन में लिख रहा हूँ साथ ही साथ प्रॉपर सोल्यूशंस के साथ ये पूरा पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। And wait for all the questions today, we watch it till the end and wait for the surprise. आगे बढ़ते हैं, ठीक है। दो हज़ार सोलह का दो मार्क का सवाल, आप देखोगे कि भाई कोई सवाल इतना लड्डू हो कैसे सकता है। देखो, the magnification produced, the magnification produced by a spherical mirror is minus three. तो मैग्निफिकेशन आपका है minus three. List four information you obtain from this statement about the mirror and the image. इतना लड्डू सवाल। पहली बात, ये कौन सा मिरर होगा यार? ये नेगेटिव साइन इंडिकेट करता है कि ये रियल है, और अगर रियल है तो इन्वर्टेड है। रियल और इन्वर्टेड है तो मिरर के सामने बना हुआ है। Image is formed in front of the mirror. Three का मतलब होता है कि ये एनलार्ज्ड इमेज है, मैग्नीफाइड इमेज है, क्योंकि इसकी वैल्यू एक से ज्यादा है। वो कौन सा मिरर होता है जो आपको एक रियल इन्वर्टेड इमेज दे सकता है? Concave mirror. उन्होंने पूछा था चार चीजें बताओ, मैंने आपको एक दो तीन चार पांच चीजें बता दी। देख रहे हो, दो मार्क्स कैसे मिल रहे हैं, कैसे मिल रहे हैं। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं भाई। नेक्स्ट सवाल 2010 का, देखते हैं ये क्या, ये क्या फेंकता है हमारे। 2010 देख रहे हो, अभी 2024 है। हमने, हम जब मैं बोलता हूँ कि हमने 10-15 साल के पेपर्स उठा लिए, इनफैक्ट हमने उसके पहले के पेपर्स उठाए हुए हैं, तो आप समझ सकते हो ना कि हम कितना पीछे जाके कितना मेहनत कर रहे हैं आप लोग के लिए। तो एक बार कंटेंट टीम के लिए तालियां बनती है ना भाई, बिल्कुल। चलो अब आगे बढ़ते हैं। The image of a candle flame placed at a distance of 30 centimeter from a mirror is formed on a screen placed in front of the mirror at a distance 60 centimeter. देखो इमेज भी in front of the mirror ही बनी है, तो इसमें क्लियर हो गया कि रियल इमेज है। तो यू बताया जा रहा है कि भाई माइनस थर्टी है, और क्योंकि वी भी आपके मिरर के सामने बनी है तो ये भी माइनस ही होगी, माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर कहा जा रहा है। ठीक है। What is the nature of the mirror, find its focal length. Nature क्या है भाई, ये तो कॉन्केव मिरर है, बात खत्म हो गई, रियल इमेज बना रहा है, कॉन्केव मिरर है, there is no doubts about it. अब आपको आपका मिरर फॉर्मूला का इस्तेमाल करना है। One upon F is equal to one upon V plus one upon U, ये आपका फॉर्मूला हो गया। अब यहाँ पर आपको वी की वैल्यू डालनी है माइनस सिक्सटी, फिर आपको यू की डालनी है माइनस थर्टी, फिर आपको एलसीएम निकालना है यार। अब बताओ एलसीएम माइनस सिक्सटी मान लो यहाँ पर एलसीएम है, यहाँ पर आपका हो जाएगा ये दो बार जाएगा, ये एक बार जाएगा, तो बेसिकली आपका यहाँ पे हो जाता है कितना, यार मैं ना हमेशा कंफ्यूज हो जाता हूँ इसको कैसे करना होता है, क्योंकि नेगेटिव साइन आ जाते हैं, मैं समझ नहीं आता, तो मैं हमेशा क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूँ। तो गाइस सॉरी, मैं अपने मेथड से कर रहा हूँ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से। Minus thirty minus sixty that is minus ninety, ninety एक बार, तेईस एक बार, ये तीन बार, ये बीस बार, है ना। तो यार answer comes out to basically minus twenty centimetre. Perfect.
बीसी होना चाहिए, है ना, क्योंकि भाई मेरे को ना बिल्कुल नहीं आता मैथ्स वगैरह, <laughs> पता नहीं कैसे फिजिक्स टीचर बन गया मैं। तो मैं हमेशा कंफ्यूज हो जाता हूँ कि एलसीएम वगैरह में जब नेगेटिव साइन आता है तो कैसे निकालना, तो शायद आपको ये कंफ्यूजन होगा। तो मैं हमेशा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से निकालता हूँ, मेरे लिए बहुत ईजी पड़ता है वो। तो आई एम होपिंग कि माइनस ट्वेंटी है, हाँ माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर, जवाब तो बिल्कुल सही है यार बबुआ, जवाब तो बिल्कुल सही है, जवाब गलत नहीं आता हमारा। <laughs> 2017 का सवाल, दो मार्क का gain. A concave mirror produces a three times magnified image on a screen. ओ कितना इंपॉर्टेंट है देखो, three times magnified image on a screen बोला गया तो देखो पूरा मामला बदल गया, क्योंकि हमने लगाया मैग्नीफाइड इमेज होगा तो शायद वर्चुअल हो सकता है, लेकिन जब उसने बोल दिया स्क्रीन पे बन रही है इमेज, तो जब भी इमेज स्क्रीन पे बनती है वो रियल इमेज बन जाती है, बात खत्म, क्योंकि वर्चुअल इमेज स्क्रीन पे बन ही नहीं सकती। ठीक है बेटा, तो यहां पर आपकी मैग्नीफिकेशन की वैल्यू उन्होंने इनडायरेक्टली आपको बता दी कि वो थ्री है और साइन में माइनस लगाना बहुत जरूरी है क्योंकि ये रियल इमेज है। ठीक है, तो हंसो, घुल मिलाओ, मुस्कुराओ, क्योंकि तुम अभिषेक सर के सेशन में हो। आगे, if the object is placed 20 centimetre front of the mirror, तो यू आपको दे दिया माइनस ट्वेंटी। अच्छा, अब how far is screen from the object, देखो कितना इजी सवाल है। तो आप क्या करो जल्दी से, आप बोलोगे अरे सर इतना लड्डू सवाल है, m is equal to minus v by v upon u formula डालो आप, निकालना आपको v है, तो ये रीअरेंज करेंगे तो यू ऊपर गया, नेगेटिव वहां गई, तो माइनस एम इंटू यू हो गया। M का वैल्यू आपको दिया हुआ है माइनस थ्री, वैल्यू डालो ना आप, u की वैल्यू आपको दी गई है माइनस ट्वेंटी, आपका वैल्यू आ जाएगा माइनस माइनस पॉजिटिव और ये फिर नेगेटिव माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर हो गया। सर जवाब आ गया आपको, v की वैल्यू आ चुकी है, खत्म खलास। वहीं पे आपका मार्क्स कट जाएगा। क्यों कट जाएगा मार्क्स? आपको मिलेगा ही नहीं पूरा मार्क्स, तीन मार्क का सवाल है, दो मार्क ही मिलेगा आपको। क्यों मिलेगा सिर्फ दो? क्योंकि यहां पर जो पूछा गया है वो आपको इमेज डिस्टेंस नहीं पूछ रहा है। आप ध्यान से देखिए क्या पूछ रहा है वो, वो पूछ रहा है how far is the screen from the object, not screen from the image. भाई स्क्रीन पे इमेज बनती है ना, तो not screen from the mirror, वो इमेज डिस्टेंस होगा जो वी निकाल दिया। Object to the screen, object distance होता है जो दिया हुआ है। स्क्रीन एंड द ऑब्जेक्ट, तो ये पूछा जा रहा है कि भाई ऑब्जेक्ट और इमेज में कितना डिस्टेंस है, समझे? हाँ समझे। अब तो देखो ये कॉनकेव मिरर है, ये तो क्लियर है क्योंकि रियल इमेज बना रहा है, है ना, पोल, ठीक है। U twenty पे है तो यू आपका मान लो यहां पर है बीस सेंटीमीटर पे, ठीक है, ये आपका ऑब्जेक्ट है। और V sixty पे है तो मतलब V कहाँ पे भाई, V यहाँ पे कहीं पे होगा, रियल इमेज बना रहा है तो ऑफकोर्स यहाँ पे होगा, सिक्सटी सेंटीमीटर आपका V है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट और इमेज में कितना डिस्टेंस हुआ, चालीस का ना, साठ से बीस माइनस कर दो, चालीस centimetre. forty centimetre is the distance between U and V। देखा पूरा गेम बदल दिया ना इसने। इसलिए मैं कहता हूं हर बार हर बच्चे को, ये मेरा सजेशन है और बहुत बड़ा बहुत बड़ा रिक्वेस्ट है मेरे हर एक शेर और शेरनी से, बेटा सवाल को अच्छे से पढ़ना।
जिंदगी के कुछ फैसले, जिंदगी के कुछ हरकतें, जिंदगी के कुछ कदम, छोटे-छोटे कदम बड़े-बड़े मंजिलों तक हमें पहुंचाते हैं। 10 साल पहले, 15 साल पहले शायद मैंने अपने दोस्तों को 10th ग्रेड में कुछ पढ़ाया था, एक तरीके से पढ़ाया था, वो शॉर्टकट मुझे आज तक याद है और मैं बहुत प्राउडली समझाता हूं बच्चों को उसी तरीके से। छोटी-छोटी चीजें जो आप कर देते हो ना, तो ऐसे छोटी-छोटी गलतियां आपके मार्क्स बदल सकते हैं। वो मार्क्स फिर आपके सपनों तक पहुंचने का रास्ता बदल सकते हैं, वो शायद सपना ही बदल सकते हैं, यू नेवर नो। इसलिए क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ेगा बेटा, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, दो हज़ार सत्रह का सत्रह, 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 सतारह का सवाल कर दिया हमने। अभी हम 2012 सवाल करेंगे और 2014 का सवाल करेंगे, ठीक है। आओ करते हैं 2014 और 15 का सवाल ही। <laughs> आ जाओ भाई, क्या है? A spherical mirror produces a magnification of minus one on a screen. हम्म, बोल दिया ना सब उसने, क्वेश्चन में बता दिया सब। अब ये स्क्रीन नहीं भी बोलता तो हम पता चल जाता, क्योंकि माइनस वन बोल दिया, माइनस मतलब रियल हो गया, करेक्ट। अरे distance of 50 centimetre from the mirror, तो इमेज डिस्टेंस आपको दे दिया है, माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर। माइनस क्यों लिखा मैंने? क्योंकि रियल इमेज है, मिरर के सामने बन रहा है, तो minus. Write the type of the mirror, by real image है तो डेफिनेटली ये कॉनकेव मिरर ही होगा, है ना। कौन सा होगा ये? कॉनकेव। खत्म बात। आगे find the distance of the image from the object. देखा वही बात, अभी मैं सोच रहा था कि भाई डिस्टेंस ऑफ द इमेज ये तो दे दिया उसने माइनस फिफ्टी है, तो फिर ये क्या पूछ, अच्छा इमेज फ्रॉम द ऑब्जेक्ट, देखा वही बात हो गई पिछले सवाल वाली, इमेज और ऑब्जेक्ट के बीच में डिस्टेंस निकालने बोल रहा है, तो बेसिकली आपको ऑब्जेक्ट डिस्टेंस निकालना है, फिर दोनों के बीच में डिस्टेंस बताना है। तो निकालो formula, m is equal to minus v upon u, U की वैल्यू निकालनी है आपको, तो आपकी हो जाएगी minus v upon m basically, है ना। तो माइनस वी कितनी दी हुई है, माइनस फिफ्टी, और m की वैल्यू तो भाई माइनस वन है, तो नेगेटिव कैंसिल हो गया, आपकी वैल्यू आ गई माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर। देखो आपकी u और v की वैल्यू सेम है, है ना। ये कौन सा सिचुएशन है? वही सिचुएशन जो abhishek sir ने शुरुआत में बोला था कि सिक्स्थ रे डायग्राम और थर्ड रे डायग्राम कॉनकेव मिरर का बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा रे डायग्राम का सवाल है ये। There is only one position in the entire scenario of a concave mirror where you basically get the image size as the same, image and object position same, and that is when the object is placed on C and the image is also formed on C. So what is the distance between image and the object? घुमा दिया इस बंदे ने, zero. So both of them are the same position.
क्लासिक क्वेश्चन ना, I know. What is the focal length of the mirror? निकालना नहीं, निकालना नहीं, एक मार्क का सवाल है, आधे मार्क का सवाल, निकालना नहीं। क्यों? क्योंकि भाई जब ऑब्जेक्ट और इमेज सी पर है, 50 पर है, तो फोकल लेंथ सी का आधा होता है ना, 25। न्यूमेरिकली मत निकालना, वो पूछ भी नहीं रहा न्यूमेरिकली आपसे, नहीं निकालना। वो ये जानना चाहता है कि भाई ये समझ में आ गया बच्चे को तो फिर ये तो करना चाहिए बच्चे को बिना कैलकुलेशन के। न्यूमेरिकली करोगे तो गलत नहीं होगा, मार्क्स कम नहीं होंगे, लेकिन आपका इंप्रेशन गलत बैठेगा। अब draw the ray diagram to show the image formation this case कर दिया मैंने भाई। तो ये तो मेरे ख्याल से 5 मार्क का सवाल है, इनफैक्ट 2-3 मार्क का सवाल नहीं, 5 मार्क का सवाल है। ऑब्जेक्ट यहाँ पर है, ये मिरर से टकराया, फोकस के थ्रू निकला, दूसरा रे फोकस के थ्रू गया और पैरेलल निकला, दोनों का इंटरसेक्शन यहीं पे होगा, इमेज बन गई। 14 और 17 में आया था, उससे उसके अलावा बहुत बार आया हुआ है। मार्क्स देख लो, यहाँ पे मार्क्स भी दिया हुआ है। इनफैक्ट जब आप इसको पीडीएफ डाउनलोड करेंगे यू विल फाइंड आउट कि मैंने हर पॉइंट पे मार्क्स दिया हुआ है, कितने मार्क्स मिलते हैं। पहले के लिए आधा मार्क्स, दूसरे वाले के लिए आधा मार्क्स, इसके लिए ती-, एक मार्क तो 2 मार्क हो गया, इसके लिए 1 मार्क तो 3 मार्क हो गया। ठीक है, किस्मत अच्छी है तो भाई 5 मार्क का सवाल है। CBSE 2013 का सवाल, 10वां सवाल, हम पहुंच चुके 10वें सवाल पर। क्या है भाई? Suppose you want to observe an erect image of a candle flame using a concave mirror of focal length 20 centimeter. तो फोकल लेंथ दे दिया भाई कॉनकेव मिरर का माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर, कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ हमेशा नेगेटिव होता है, दोबारा इटरेट कर रहा हूं। अब ये बंदा बोल रहा है कि अगर आपको इरेक्ट इमेज चाहिए, इरेक्ट मतलब वर्चुअल, वही सेम केस, सिक्स रे डायग्राम का सवाल है ये। State the range of distance of the candle flame from the mirror. भाई आप लेस देन फोकल लेंथ रखो, less than focal length which is minus twenty centimetre, बात खत्म हो गया। अब आगे बताओ, list two other characteristics of the observed image. इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है भाई? ये, ये होगा वर्चुअल, ये होगा इरेक्ट, और ये क्योंकि आपका, अ, कॉनकेव मिरर है तो ये एनलार्ज्ड होगा और मिरर के पीछे होगा। Draw ray diagram to show the case. Six ray diagram आप सबने बनाया हुआ है, ये हमारा प्यारा सा रे डायग्राम है फोकस के सामने ऑब्जेक्ट को रखने का। अगर आप लोग बनाना नहीं आता तो मैं प्यार से बना के दिखाता हूँ आपको, ठीक है, आप देख लो इसको अच्छे से। ये आपका कॉनकेव मिरर है बेटा, देखो सिक्स रे डायग्राम तो कम से कम एक बार बोर्ड एग्जामिनेशन में बनाना ही पड़ेगा, या तो इस साल अगर आप जब टेंथ में हो तो कम से कम पंद्रह बारह तो आपको बनाना ही पड़ेगा, इतने बार सवाल आ चुका होगा आपके प्री बोर्ड में सब जगह पे, ठीक है। तो आपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पर रख दिया, ये गई, अ, ray parallel to principal axis, should pass through the focus, a ray passing through center of curvature retraces the same path backward, a ray passing through the focus becomes parallel to principal axis. आप देखोगे ये सब डाइवर्ज आउट हो रही है, कोई भी एक दूसरे से कन्वर्ज नहीं होने वाला। तो आप क्या करोगे, सबको मिरर के पीछे प्रोजेक्ट बैक करोगे और आप देखोगे भाई सब, सबके सब यहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं। ये बन गया आपका वर्चुअल इरेक्ट और एनलार्ज्ड इमेज।
जो बच्चे मेरे उमंग सेशन में आते हैं उनको पता है मैं क्या कर रहा हूं, है ना। चलो ठीक है, ग्यारहवां सवाल। We are almost at the end of this session, we are almost at the end and we are almost very close to the most important questions for today, that are the 4 and 5 mark questions. We'll find out what are they. 2020 का सवाल है, बहुत interesting. Complete the following ray diagram, find the nature, position, size of the image formed and uh, use mirror formula to determine the magnification in this case. ठीक है, तो पहले कंप्लीट रे डायग्राम करते हैं, रे डायग्राम कंप्लीट करते हैं। अरे तो अभी बना दिया हमने। फोकल लेंथ 30 सेंटीमीटर पर है और ऑब्जेक्ट 15 पे है, तो ये 6 रे डायग्राम है जो ये अभी बनाना <laughs> मुश्किल लग रहा है मेरे को, क्योंकि फोकल लेंथ इतना दूर दिया हुआ है ना, बाप रे। ठीक है, कोशिश करता, लेट मी ट्राई। यार स्केल नहीं है यार इसमें। देखो अगर अगर ये बोर्ड में करता मैं तो I know many of you guys might be wondering कि सर आप बोर्ड में क्यों नहीं कर रहे हो आज, क्योंकि यार मैं ना अपने ससुराल में हूँ, ससुराल में बोर्ड नहीं है। ठीक है, ये दो हो गए, तीसरा ही बनाना, सेंटर ऑफ कर्वेचर दिया नहीं तो कोई बात नहीं, रिफ्लेक्टेड रे को प्रोजेक्ट बैक करो, ये आ गया आपका इमेज, खत्म। ठीक है, बढ़िया, कंप्लीट रे डायग्राम कंप्लीट भाई। आगे बढ़ते हैं और बताओ और क्या करना है। Find the nature, position and size of the image formed. अरे फाइंड क्या करना है, virtual behind the mirror, behind the mirror, size क्या है, एनलार्ज्ड है भाई, क्या है पता है हमको क्या करना है। Use mirror formula to determine the magnification in this case. अच्छा magnification निकालनी है यार, magnification निकालनी तो पहले आपको क्या चाहिए, देखो magnification के लिए क्या क्या चाहिए, minus V upon U. U आपके पास है माइनस फिफ्टीन, वी नहीं है, करेक्ट। तो आप क्या, आपको पहले वी निकालना पड़ेगा। वी कहां से निकलेगा, one upon F is equal to one upon V plus one upon U, आपका मिरर फॉर्मूला है। एफ है, हाँ थर्टी है, यू है, हाँ है, तो उसमें वी निकालो और वी को फिर यहां डालो, ये तरीका है। तो ठीक है, तो चलो निकाल देते हैं भाई साहब, चलो जल्दी से। One upon F is equal to one upon V plus one upon U. One upon V निकालना है आपको, तो वन अपॉन एफ, ये वहां जाएगा तो माइनस हो जाएगा। फोकल लेंथ आपको दी गई है माइनस थर्टी, कॉनकेव मिरर तो माइनस लेना है, ये माइनस माइनस प्लस हो जाए क्योंकि यू भी नेगेटिव में है तो प्लस हो गया यहाँ पर फिफ्टीन। अब आप एलसीएम निकाल दो, मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूंगा, माइनस थर्टी इंटू फिफ्टीन, तो fifteen minus thirty minus fifteen, fifteen fifteen cut गया, नेगेटिव नेगेटिव कट गया। वी की वैल्यू पॉजिटिव ही आनी चाहिए क्योंकि भाई ये बिहाइंड द मिरर बनी है, साइन कन्वेंशन के हिसाब से बिहाइंड द मिरर पॉजिटिव ही देगा आपको। तो वी पॉजिटिव थर्टी सेंटीमीटर हो चुका है। अब आपको magnification निकालनी है, minus V upon U, minus V आपको मिला है थर्टी, यू आपको मिला है पंद्रह, नेगेटिव कट गया, m is equal to two की वैल्यू आ गई पॉजिटिव, बिल्कुल सही जवाब है। क्योंकि देखो यहां पर आपका virtual erect and enlarged image बन रहा है, वर्चुअल इमेज है तो magnification पॉजिटिव होगा, एनलार्ज्ड इमेज है तो डेफिनेटली उसकी वैल्यू वन से ज्यादा होगी, सब कुछ बराबर बैठ गया। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं टू दी 2012 क्वेश्चन।
And the last question for the 2 and the 3 marker. Let's see. It's a convex mirror question. Finally, we have a convex mirror question now. Let's see. So a convex mirror used on a bus has a focal length of 200 centimeter. देखो focal length 200 centimeter का है और convex mirror है तो हमेशा positive होगा focal length. If a scooter is located at 400 centimeter from this mirror, एक स्कूटर है जिस जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिया हुआ है आपको माइनस चार सौ centimetre. Find the position and magnification of the image formed in the mirror. तो आपको v निकालनी है, फिर आपको magnification निकालना है। अब मैं आपको सिखाने वाला something called as verification method by Abhishek sir, जिसके थ्रू आप जवाब का अप्रॉक्सीमेट वैल्यू निकाल सकते हो विदाउट एक्चुअली सॉल्विंग इट। ये आपका हेल्प करेगा जवाब को वेरीफाई करने के लिए। बहुत सारे बच्चों को मैंने डिटेल में पढ़ाया हुआ है, तो बेटा अगर आपको इसको बारे में और डिटेल में जानना है, verification method by Abhishek sir, बस यूट्यूब में सर्च कर दीजिएगा, आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे मेरे। आ, या तो आप ऐसे सर्च कर देना कि how to solve mirror numericals without actually solving them, ठीक है, ये भी मैंने बनाया हुआ है। मिरर फॉर्मूला numericals, ये भी आप सर्च कर देना abhishek sir, उसमें भी मैंने इसको डिटेल में पढ़ाया हुआ है। कॉन्केव मिरर के लिए मेरे पास सेम मेथड है, कॉन्वेक्स मिरर के लिए मेरे साथ सेम मेथड है, जिसके थ्रू आप 95% ऑफ द क्वेश्चंस कर पाओगे बिना एक्चुअली सॉल्व किए। और बाकी जो 5% सवाल है ना, वो मैंने आज करवा दिया। तो अगर आपने देखा होगा कॉन्केव मिरर किसी में मैंने वेरिफिकेशन मेथड मेरा अप्लाई नहीं किया है, है ना, देखा होगा आप, समझ में आ गया होगा आपको, क्योंकि ये वो सवाल है जो शायद वहां पे वेरिफिकेशन मेथड अप्लाई नहीं हो सकता है, वो मैंने करवा दिया आपको आज, ठीक है। इसमें वेरिफिकेशन मेथड अप्लाई हो जाएगा कॉन्वेक्स मिरर, क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर कोई ऐसे वियर्ड सवाल आते नहीं। तब देखो कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है। हमेशा याद रखना कि कॉन्वेक्स मिरर के लिए आपको बस एक वर्ड याद रखना है, Vedantu का वेद, वर्चुअल इरेक्ट डिमिनिश्ड। क्योंकि वर्चुअल इमेज है, इसकी m की वैल्यू पॉजिटिव ही रहेगी, और क्योंकि डिमिनिश्ड इमेज है, m की वैल्यू लेस देन 1 होगी। क्योंकि ये वर्चुअल इमेज है, आपकी v की वैल्यू पॉजिटिव आएगी, ठीक है, क्योंकि बिहाइंड द मिरर है। और ये भी हमेशा ध्यान रखना कि कॉन्वेक्स मिरर के केस में v की वैल्यू हमेशा u से छोटी होती है और v की वैल्यू हमेशा f से भी छोटी या तो बराबर होती है। ये प्रूवन केस है। अगर आप मेरा रे डायग्राम वाला सेशन देखोगे या तो न्यूमेरिकल वाला सेशन देखोगे जहाँ पे मैंने आपको वेरिफिकेशन मेथड पढ़ाया हुआ है, वहाँ पे आपको इसमें और डिटेल में समझ में आएगा। तो इस साल का लेटेस्ट प्लेलिस्ट का लिंक ना डिस्क्रिप्शन में है बेटा। CBSE class 2024 10th का प्लेलिस्ट बना हुआ है नीचे सारे सब्जेक्ट के लिए, उसमें से फिजिक्स उठाकर देख लो जो आपको वीडियो देखनी है। Is the easiest way to find the videos, ठीक है, ये याद रखना आप। तो इस बेसिस में मेरी v की वैल्यू 400 200 दोनों से कम होनी चाहिए। अब देखते हैं जवाब आता है कि नहीं, ठीक है, मजा आता है। So 1 upon f is equal to 1 upon v plus 1 upon u, जहां पे मेरे को v निकालनी है 1 upon f minus 1 upon u। Focal length मेरे को मिल चुका है, कितना था भाई फोकल लेंथ? 200, हाँ ठीक है 200, माइनस माइनस प्लस हो गया, ये 400 है। So the answer comes out to 400 200 कितना हो जाता है भाई, 400 इंटू 200, और ये ऊपर हो गया 600, ये हो जाता है 3 बार। तो आपकी जवाब हो जाती है v की वैल्यू एज 400 बाई 3। 400 बाई 3 कितना होता है, 133.33।
मेरे ख्याल से, है ना। तो 133.33 centimetre is lesser than 200 and lesser than 400 which is lesser than UNF। खत्म। मैग्निफिकेशन और पॉजिटिव आ गया आपको वैल्यू, वो भी आपका सही हो गया। Magnification is equal to minus V upon U आपका फॉर्मूला है, ठीक है। तो माइनस, अब यहाँ पे बच्चे आप ना 133.33 लेके कंफ्यूज मत हो जाना, डेसिमल में डाल के बिगड़ जाएगा मामला। आप सीधा 400 बाई 3 लिखो। फर्दर कैलकुलेशंस में आप फ्रैक्शन का नंबर ले सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है। और यू की वैल्यू आपको पता है कितना है भाई, 400 है, 200 है, 400 है ना, हाँ ठीक है, माइनस फोर हंड्रेड है, ठीक है। तो देखो क्योंकि मैंने फ्रैक्शन लिया, minus four hundred minus four hundred directly cut गया, और मैग्निफिकेशन आपको आज गई पॉजिटिव वन बाई थ्री, और positive one by three is again zero point three three. तो जैसे आपको पॉजिटिव नंबर चाहिए था, पॉजिटिव नंबर आया, लेस देन वन नंबर आया, ये भी पॉजिटिव आया, ये भी यू से कम आया, एफ से कम आया, सब कुछ सही है। तो अप्रोक्सीमेटली मैंने अपना जवाब वेरीफाई भी कर लिया बिना किसी से पूछे, देख रहे हो। तो नोट्स डाउनलोड कर देना टेलीग्राम ग्रुप से बेटा, जैसे सेशन हो जाता है मैं डाल देता हूँ, ठीक है। चलो कूल है, बहुत बढ़िया। 0.67, टू बाई थ्री आएगा, 400, यू तो 400 ही है ना, टू बाई थ्री कैसा आया? कौन यूज ने बस है फोकल लेंथ टू हंड्रेड, 200 सेंटीमीटर दिया हुआ है। अच्छा यहाँ पे जवाब गलत लिखा है उन्होंने, देखो यहाँ पर उन्होंने गिवन लिखा हुआ है 400 और 200, यहाँ पर भी, यहाँ पर देखो फिर उन्होंने गलत ले लिया, यू को 200 ले लिया उन्होंने, यू तो 400 है, बट ठीक है फिर भी एडिशन में आ रहा है इसलिए ये जवाब सही आ गया, लेकिन ये तो 400 होना चाहिए ना, तो ये जवाब गलत है, हमारा जवाब सही है बेटा, हम गलत नहीं होते <laughs> हम डेफिनेटली हो सकते हैं यार, ठीक है। तो with that people we have completed the most amazing you know क्या कहते हैं, easy and medium level questions of mirror formula and magnification, and I had a blast. आपको मजा आया भाई? अगर आपको मजा आया है तो भाई यार you not hitting the like button till now bro, hit the like button and thank you so much for subscribing to the channel, really means a lot. And share कर दो भाई वीडियो को अभी के अभी अपने सारे स्कूल ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप्स में, और कमेंट करके जाना अपना प्यार और सारे जवाबों का, सारे सवालों का जवाब, ठीक है। चलो हम्म, अब आगे बढ़ते हैं। अब बारी आने वाली है उन दो अमेजिंग सवालों की जिन्ना, जिनके हमें इंतजार था कि सर लाइट चैप्टर से मैग्निफिकेशन और मिरर फॉर्मूला से 4 और 5 मार्क के सवाल कैसे दिखते हैं, देख लेते हैं।
बट देखने से है ना। आगे बढ़ते हैं और, अ, हार्ड क्वेश्चंस करते हैं जो हमारे आखिरी दो सवाल है, 4 और 5 मार्क्स के। चलो 2016 का सवाल आपके नैया पार लाते हैं। चलो आ जाओ भाई, क्या सवाल है ये हमारे स्पेशल सवाल आज के। It is desired to obtain an erect image of an object using concave mirror of focal length 12 centimetre. ओए होए होए होए, इरेक्ट इमेज बनाना है, 12 सेंटीमीटर का फोकल लेंथ है, सवाल वहीं पे खत्म हो गया। What should be the range of the distance of the object in place in front of the mirror? भाई 12 सेंटीमीटर से कम पे रखो, खत्म। Will the image be smaller और larger than the object? Concave mirror है तो लार्जर होगा, ठीक है, कॉनकेव मिरर है तो लार्जर होगा। ड्रॉ रे डायग्राम बना लिया हमने बहुत बार। Where will the image of this object be if it is placed 24 centimetre in front of the mirror? देखो फिर सेम केस, 12 सेंटीमीटर पे फोकल लेंथ है, अगर अभी हम ऑब्जेक्ट को 24 पे रख देंगे तो 12 सेंटीमीटर फोकल लेंथ है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर 24 पे हुआ, डबल पे, तो अगर हम ऑब्जेक्ट को 24 पर रख दें तो क्या होगा, इमेज ही वहीं पे बनेगी, उसका भी डायग्राम मैंने बना दिया आज। Show the positions of pole, principal focus and the centre of curvature in the above right. कितना इजी सवाल था। तो मैं आपको इस सवाल से ये दर्शाना चाहता हूं कि बेटा 4 और 5 मार्क के सवाल लाइट चैप्टर से सबसे इजी होते हैं, इनको घुमाया नहीं जा सकता। तो अगर मान लो आपको लाइट चैप्टर से 4 या 5 मार्क का सवाल आ गया तो आपका सेट इजी है, आपका पेपर इजी है, किस्मत है आपकी अच्छी, भगवान ने आपको आशीर्वाद दे दिया, समझ लो, ठीक है। देख लो भाई, यही डायग्राम पहला, दूसरा डायग्राम ये खत्म। सैंपल पेपर का आखिरी सवाल, the image of an object formed by a mirror is real inverted and is of the magnification minus one. बात खत्म होगी, magnification माइनस वन है और 1 है तो magnification इक्वल टू 1 है ना। यहाँ पे 1 का मतलब क्या हो गया, 1 का मतलब ये हो गया कि आपका यू और वी इक्वल होगा एक दूसरे से, यानी कि आपका ऑब्जेक्ट अगेन एट सी है, खत्म। If the image is at distance of 40 centimeter from the mirror, where is the object placed? 40. Where would the image be if the object is moved 20 centimeter towards the mirror? तो वही सेम केस हो गया ना, वहां पर आप फोकस से, आ, सेंटर ऑफ कर्वेचर रख रहे थे, अब यहाँ पे आप सेंटर ऑफ कर्वेचर से फोकस पे रख रहे हो, है कि नहीं। आपने 40 से 20 कर दिया तो 20 पे फोकस है, तो अगर आप ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखोगे तो इमेज क्या बन जाएगी, इमेज इन्फिनिटी पे बनेगी ना भाई। State reason and also draw the ray diagram for the new position. तो बना के दिखा देते हैं भाई, आ जाओ, ये रहा आपका डायग्राम। अगर ऑब्जेक्ट फोकस पे होगा तो ये डायग्राम बनेगी, इमेज इन्फिनिटी पे चल जाएगा। इतना लड्डू सवाल बताओ, करेक्ट। ये थे आपके अमेजिंग सवाल आज के, और ये है आज का होमवर्क। कृपया इसका जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, और मैं वेट कर रहा हूँ आपके गूगल फॉर्म भरने का।
एंड, uh, अगर आप मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हो बच्चों, तो मेरा एक इंस्टाग्राम आईडी भी है which is official abhishek sir underscore Vedantu. जुड़ सकते हो आप मुझ मेरे साथ वहाँ पर, वहाँ पर हम थोड़ा सा चैट वैट कर सकते हैं। जब भी मुझे मौका मिलेगा I respond to you guys. और वहाँ पे बहुत सारे अमेजिंग बीटीएस वगैरह डाल देता हूँ मैं, फोटोज़ मेरे अपने डाल देता हूँ, देख लीजिए अगर हो सकेगा तो। अगर आपको इस पूरे सेशन का पीडीएफ चाहिए और साथ ही साथ डेली क्विजेस चाहिए, सब्जेक्ट क्विजेस चाहिए, शेड्यूल चाहिए इस चैनल का, और बहुत सारे अमेजिंग एक्टिविटीज़ करनी है हमारे साथ, तो भाई टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक भी अगेन डिस्क्रिप्शन में ही है। सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है by the way, don't worry. Google form को जरूर भरिएगा। एंड आई एम होपिंग कि आप लोगों ने ऑलरेडी लाइक कर दिया है, शेयर कर दिया इस वीडियो को, और कमेंट अभी करने वाले हो, सब्सक्राइब कर दिया आपने ऑलरेडी चैनल को, thank you so much for that. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में गाइस। नेक्स्ट सेशन वीआईपी का प्रोबेबली होने वाला है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ऊपर। I can't wait for that. I hope neither can you. मिलते हैं, bye bye people, take care. This is Abhishek signing off and I will catch you guys in the next session. Peace. Thank you guys. Bye.